जय हिंद साथियों, Navy AA SSR की vacancy एक बार फिर से डिले हो गई है। और दोस्तों, मैंने आप लोग को पिछली भी एक वीडियो में बताया था कि आप लोग को 23 अप्रैल तक इसके vacancy का कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। सो फाइनली 23 अप्रैल तक आप लोग को कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिला। सो आज मैं ये बात फिर कह रहा हूँ कि Navy AA SSR की vacancy आप लोग को 29 अप्रैल तक देखने को नहीं मिलेगी। सो देखिए दोस्तों, फाइनली जैसे जैसे vacancy डिले होती जा रही है, सो ये बात कंफर्म होती जा रही है कि अगस्त 2022 बैच की vacancy कैंसिल होगी या फिर नहीं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगस्त 2022 बैच की vacancy कैंसिल होगी या फिर नहीं। अगर vacancy कैंसिल होती है तो new vacancy कब तक आएगी, इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से स्टार्ट होगा, विथ प्रूफ के साथ सारी जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाले हैं। सो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, क्योंकि जो भी अपडेट रहता है सबसे पहले टेलीग्राम पर सेंड कर दिया जाता है। मैंने कल ही आप लोगों को अपडेट कर दिया था कि vacancy डिले हो चुकी है, सो आप लोग टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। वहां पर जो भी आप लोग का डाउट रहता है मैं उसे क्लियर करता रहता हूं। सो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि Navy की vacancy अगस्त 2022 बैच complete होगी या फिर नहीं। सो देखिए दोस्तों, Navy तो एयरफोर्स और आर्मी से भी एक कदम आगे निकली, क्योंकि उन्होंने फाइनली अपना एक vacancy भी डिले कर दिया और हो सकता है कि वो अगस्त 2022 बैच की vacancy कैंसिल भी कर दें। इसका विथ प्रूफ भी मैं आप लोग को देने वाला हूं। सो चलिए अब बात करते हैं ये vacancy जो आने वाली थी ये कैंसिल होगी या फिर नहीं। सो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये vacancy कैंसिल हो सकती है, क्योंकि आप लोग को अप्रैल में कोई भी अपडेट इसका देखने को नहीं मिला। और दोस्तों, अगर एग्जाम ये लोग offline भी कंडक्ट कराते हैं तब भी इनको अप्रैल में ही ये vacancy दे देनी चाहिए थी, क्योंकि कोस्ट गार्ड का रिजल्ट आने वाला है। और देखिए दोस्तों, जिस दिन कोस्ट गार्ड का रिजल्ट आ जाएगा आप लोग ये लिख के ले लेना कि, कि अगस्त 2022 बैच की vacancy कैंसिल हो जाएगी। मैं ये श्योर रूप से कह रहा हूं कि जिस दिन कोस्ट गार्ड का रिजल्ट आ जाएगा उसी दिन आप लोग ये मान लेना कि अगस्त 2022 बैच की vacancy कैंसिल हो गई है। सो देखिए दोस्तों, अगर कोस्ट गार्ड का रिजल्ट इसी महीने में आ जाता है और I hope कि कोस्ट गार्ड का रिजल्ट 25 अप्रैल तक आ जाए, अगर 25 अप्रैल तक अर्थात इस महीने में कोस्ट गार्ड का रिजल्ट आ जाता है और उसके बीच Navy की vacancy आपको देखने को नहीं मिलता, सो देखिए दोस्तों, आप लोग ये श्योर मान लीजिएगा कि अगस्त 2022 बैच की vacancy कैंसिल हो गई है। उसके बाद अब बात करते हैं कि new vacancy कब तक आएगी। सो देखिए दोस्तों, मैंने आप लोग को पिछली भी वीडियो में बता दिया था, उसमें मैंने आप लोग को डिटेल से बताया था कि अगर vacancy अप्रैल तक नहीं आती है तो अगस्त 2022 बैच की vacancy कैंसिल हो जाएगी। सो फाइनली अप्रैल तक भी इसका कोई अपडेट देखने को नहीं मिला।
तो अब बात करते हैं कि अगर अगस्त 2022 बैच की वैकेंसी कैंसिल होती है तो new vacancy कब आएगी। देखिए दोस्तों, new vacancy बहुत ही जल्द आएगी। जैसा कि कोस्ट गार्ड की new vacancy जब आएगी, हो सकता है कोस्ट गार्ड की new vacancy जून में ही देखने को मिल जाए। सो कोस्ट गार्ड की वैकेंसी से पहले ही Navy की वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों श्योर रूप से ही इसका exam online होगा। अगर new vacancy मई में आती है, अगर मई लास्ट तक new vacancy आती है और वो वैकेंसी फरवरी 2023 बैच की होती है तो श्योर रूप से ही उसका exam online होगा और वो वैकेंसी Indian Coast Guard के साथ ही आएगी। क्योंकि देखिए दोस्तों, कोस्ट गार्ड जीडी और Navy AA SSR की वैकेंसी जो है वो उनका ट्रेनिंग साथ में ही होता है। सो अगर इस बार कोस्ट गार्ड का रिजल्ट आ जाता है और वैकेंसी नहीं आती है तो ये वैकेंसी कैंसिल हो जाएगी अगस्त 2022 बैच का। अगर आप लोग को थोड़ा सा ट्रस्ट ना हो तो आप लोग ये ज़रूर सर्च करके देख लेना कि जब जब कोस्ट गार्ड का रिजल्ट आया है उस time Navy AA SSR की वैकेंसी का ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट रहता था, चाहे कोई भी बैच हो। सो देखिए दोस्तों, जिस दिन कोस्ट गार्ड का रिजल्ट आ जाएगा ये वैकेंसी कैंसिल हो जाएगी और new vacancy I hope कि बहुत ही जल्द आ जाएगा। मई में श्योर रूप से ही आपको इसका वैकेंसी देखने को मिल जाएगा और वो भी ऑनलाइन होगा, ये आप लोग श्योर रहिए। वैकेंसी भले ही थोड़ा डिले होती है तो इसका एग्जाम जो होगा वो ऑनलाइन होगा, किंतु अगर इस महीने तक देखिए दोस्तों 29 अप्रैल तक तो आपको कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। अगर 29 अप्रैल के बाद कुछ अपडेट आप लोग को मिलता है तो मैं वो इन्फॉर्म जरूर कर दूंगा। अब फाइनली एम्प्लॉयमेंट न्यूज जो है वो 29 अप्रैल के बाद ही आने वाला है। जो अगर इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा तो वो 29 अप्रैल के बाद ही होगा। सो चलिए दोस्तों, जो भी जानकारी थी हमने आज की इस वीडियो में बता दी है। I hope कि आप लोग को डाउट क्लियर हो गया होगा। Navy ने भी बच्चों को निराश कर दिया है, अर्थात offline vacancy आती थी वो भी रोक दिया गया है, offline भी कंडक्ट नहीं करा रहे हैं। सो पूरा डिफेंस में वैकेंसी अभी रुक गई है। सो ये बहुत ही दुख की बात है। तो चलिए दोस्तों, I hope कि आप लोगों को बहुत ही जल्द अपडेट मिलेगा। बाकी कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले आप लोग को बता दूंगा। किंतु दोस्तों श्योर रूप से आप लोग को 29 अप्रैल तक इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं होने वाला है। उसके बाद जैसा ही कोई अपडेट आएगा मैं आप लोग को जरूर बताऊंगा। तो चलिए मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।